कश्मीर मामले में मद्यस्ता को लेकर अमेरिकी रास्टपती डोनाल ट्रम्प के दावे की पोल खुल गई है जिसमें ट्रम्प ने दावा किया था कि भारतिय प्रिधान मंतरी नरेंद मोदी ने उनसे कश्मीर मामले में मद्यस्ता करने के लिए कहा है Democratic Party के सांसत Brad Sherman ने कहा है कि सभी जानते हैं कि भारती प्रिधान मंत्री नरेंद मोदी कभी भी ऐसी बात नहीं करेंगे और Donald Trump का बयान गलत और शर्मनाक है Brad Sherman ने कहा है कि हर कोई जो दक्षिन एशिया की विदेश नीती के बारे में कुछ भी जानता है वो जानता है कि कश्मीर मसले में भारत लगातार तीसरे पक्ष की मध्यस्ता का विरोध करता रहा है और सभी जानते हैं कि प्येम मोदी कभी भी ऐसी बात नहीं करेंगे ट्रम का बयान गलत और शर्मनाक है और बतादे कि पाकिस्तान की प्रधान मंतरी इमरान खान से मुलाकात के दौरान अमेरिकी राज़पती डौनाल ट्रम्प ने दावा किया था कि भारती प्रधान मंतरी नरेन मोदी ने उनसे कश्मीर मामले में मध्यस्ता करने के लिए कहा है और अपने बयान में डोनाल ट्रम्प ने कहा था कि मैं प्रिदान मंत्री मोधी से दो हफ़ते पहले मिला था और हमने इस मुद्दे पर बात की थी उन्होंने कहा कि बहुत सालों से यह विवाद चल रहा है और वो मुद्दो का हल चाहते हैं और आप भी इसका हल चाहते हैं ट्रम के बयान पर अब वाइट हाउस को सफाई देनी पड़ी है और वाइट हाउस की ओर से कहा गया है कि कश्मीर मुद्दा भारत और पाकिस्तान के बीच का मामला है और इसलिए ये मसला दोनों देशों में बाचीर के जरिये सुल्ज है जा सकता है कर दोनों में पाइट है